मूंग की दाल के पकौड़े तो आपने हज़ारों बार बनाए होंगे और खाए होंगे, लेकिन एक बार मेरे बताए अनुसार इन्हें बनाकर देखिए, सच मानिए इनका टेस्ट इतना ज़्यादा अच्छा आता है कि आप इनका स्वाद भूल नहीं पाएंगे। तो यहाँ पर ये पकौड़े बनाने के लिए मैंने आधा कप मूंग की ये पीली वाली दाल ली है। दाल को आपको क्या करना है, अच्छे तरीके से चार से पाँच बार धोना है और इसे चार घंटे के लिए पानी में भीगने के लिए रख देना है। तो दाल मैंने भीगने रख दी थी और चार घंटे बाद ये अच्छी तरीके से फूल चुकी है। तो अब आपको क्या करना है, इसका जो ये पानी है ना, ये पूरा निकाल देना है और एक बार इसे और अच्छे से धो लेना है। तो यहाँ पर ये जो दाल है देखिए एक बार अच्छे से धो लिया इसे फिर से और इसका पानी सारा मैंने निकाल दिया। अब आपको क्या करना है, देखिए ये जो दाल है इसमें से आपको थोड़ी सी दाल अलग निकाल देनी है। तो दो चम्मच दाल ये मैं अलग निकाल दूँगी। इसे मैं बताऊंगी आपको कैसे यूज़ करना है। इसे अलग रख देते हैं और ये जो दाल बची हुई है इसे हम डालेंगे एक मिक्सी के जार के अंदर और इसे हम पीस कर तैयार करेंगे। बरसात का मौसम है और बरसात के मौसम में ऐसे टेस्टी कुरकुरे एकदम यूनिक स्टाइल में बने हुए दाल के पकौड़े खाने को मिल जाएं तो बात ही क्या, बरसात का मज़ा दुगना हो जाता है। अब आपको इसमें बिल्कुल पानी नहीं डालना है, जार का ढक्कन बंद करना है और इसे पीस कर तैयार कर लेना है। ये देखिए मैंने दाल को पीस कर तैयार कर लिया है। इसे बहुत ज़्यादा बारीक भी ना पीसें, थोड़ा दरदरा ही आपको इसे रखना है। अब ये जो पेस्ट है इसे हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो ये दाल का जो सारा पेस्ट है हमने निकाल लिया। दाल को आप बिना पानी डाले ही पीसें, पकौड़े बहुत ही बढ़िया बनेंगे। अब यहाँ पर ये सारी दाल मैंने बाउल में ट्रांसफ़र कर ली है। अब आपको क्या करना है, इसे बहुत ही अच्छे तरीके से इस तरह स्पून से फेंटना है। तो इस तरह आप लगभग इसे तीन से चार मिनट तक अच्छे से फेंट लीजिए। इस तरह दाल को फेंटने से ये एकदम हल्की हो जाती है और ये देखिए पहले से इसका कलर भी एकदम लाइट हो गया है। अब आपको इस दाल में कोई भी बेकिंग सोडा वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है, आपके पकौड़े बहुत ही अच्छे से फ्राई हो जाएंगे और पकौड़े बहुत ही टेस्टी बनेंगे। और अब जो दाल हमने अलग निकाली थी ना, दो चम्मच दाल, वो आपको इसमें ऐड कर देनी है। तो ये हमने दाल डाल दी और अब आपको क्या करना है, इसमें डालना है प्याज। तो मैंने यहाँ पर ये एक प्याज लिया था मीडियम साइज़ का, जिसे इस तरीके से पतले पतले लच्छों में कट किया है। ये प्याज मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। और अब मैं इसमें डालूँगी आलू के लच्छे। तो मैंने एक आलू को छील कर उसे घिस लिया था और ये लच्छे जो है मैंने तीन चार बार अच्छे से पानी में धो लिए और इनका पानी मैंने निकाल दिया था। और यहाँ पर ये कच्चे आलू के लच्छे मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं। और अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ बारीक कटी हुई एक हरी मिर्च। हरी मिर्च आप इसमें ज़रूर डालें, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और अब ये मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच अदरक। अदरक को मैंने घिस के डाला है। और ये इसमें जा रहे हैं कड़ी पत्ते। दस पंद्रह कड़ी पत्तों को मैंने बारीक कट करके इसमें ऐड किया है। और अब ये मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच इसमें डाला है धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर और दो पिंच इसमें डाल दिया है हींग। हींग आप इसमें ज़रूर डालें, हींग का फ्लेवर इसमें बहुत ही अच्छा लगता है। एक चौथाई चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है गरम मसाला और आधा चम्मच हम इसमें ऐड कर देंगे आमचूर पाउडर, जिससे अच्छा खट्टा फ्लेवर आ जाएगा। और बस अब आपको क्या करना है, सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। ये आलू प्याज के लच्छे, दाल का पेस्ट और सारे मसाले सब कुछ आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अभी हम इसमें एक ख़ास चीज़ और डालेंगे जो कि मैं डालना भूल गई थी। आप जब सारे मसाले डालें तभी ऐड कर दें। तो यहाँ पर मैं इसमें डाल रही हूँ धनिया। ये साबुत धनिया को मैंने हल्का सा क्रश करके डाला है, इससे जो पकौड़े हैं उनमें बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। तो इसे भी हम मिक्स कर देते हैं। और बस अब ये पकौड़े बनाने के लिए पूरी तरह तैयार हो चुका है। तो गैस पर मैंने ऑयल पहले ही गर्म करने रख दिया था। ये दाल के पकौड़े मैं ज़्यादातर सरसों के तेल में फ्राई करना पसंद करती हूँ, इसमें इनका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। तेल अच्छा गर्म हो चुका है और गैस का फ्लेम मैंने मीडियम रखा है। और ये इस तरीके से हम पकौड़े बनाकर इस ऑयल में डाल रहे हैं। ये देखिए, एक बार में जितने पकौड़े आपकी कढ़ाई में आ जाएं उतने आप इसमें डाल दीजिए। आप चाहें तो स्पून से भी पकौड़े इसमें डाल सकते हैं, लेकिन मैं इस तरह हाथ से इन्हें डालना प्रेफर करती हूँ। अब जब पकौड़े एक तरफ से हल्के से सिक जाए तो इन्हें पलट दीजिए। गैस का फ्लेम आपको मीडियम रखना है, हाई फ्लेम नहीं रखना है। और ये देखिए नीचे से ये हल्के से सिक चुके हैं तो मैंने सभी पकौड़े पलट दिए हैं। अब इन्हें अच्छे तरीके से डार्क गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसी तरीके से फ्राई करेंगे।
अब ये मैंने लिए हैं हरी मिर्च। ये जो मूंग की दाल के पकौड़े होते हैं, इनके साथ इस तरह फ्राई की हुई हरी मिर्च खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं। तो हम यहाँ पर हरी मिर्च को हल्का सा फ्राई कर लेते हैं। जो हरी मिर्च हैं उन्हें बहुत ज़्यादा देर तक ऑयल में ना पड़ा रहने दें, क्योंकि ये तड़कने लगती हैं और फिर बहुत सारा ऑयल आपके प्लेटफॉर्म पर गिर सकता है और आपके ऊपर भी आ सकता है। तो हरी मिर्च को हल्का सा फ्राई करके हमने निकाल लिया है। और अब ये जो पकौड़े हैं इन्हें अलट पलट कर बहुत ही अच्छी तरीके से डार्क गोल्डन ब्राउन होने तक मैं इसी तरीके से फ्राई करूँगी। और ये देखिए मूंग की दाल के जो पकौड़े हैं उनका कलर बहुत ही बढ़िया आ चुका है। ये अच्छी तरीके से फ्राई हो गए हैं तो इन्हें हम निकाल लेते हैं। ये देखिए बहुत ही बढ़िया पकौड़े तैयार हुए हैं। तो बस इसी तरीके से सारे मूंग की दाल के पकौड़े हमें फ्राई कर लेने हैं। और अब यहाँ पर ये जो पकौड़े हैं इन्हें मैंने सर्व किया है हरे धनिए की खट्टी चटनी के साथ और खट्टी मीठी इमली की चटनी के साथ। और साथ में हमने जो हरी मिर्च फ्राई करी थी वो भी हमने इनके साथ सर्व की हैं।
आप चाहें तो इन पकौड़ों को सॉस के साथ भी सर्व कर सकते हैं या चाय के साथ आप इन्हें बिना किसी चटनी सॉस के भी एंजॉय कर सकते हैं, क्योंकि मसालेदार बहुत ही चटपटे हैं। अब आपको एक पीस तोड़ के भी दिखाती हूँ। ये देखिए बाहर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हैं, अंदर से हल्के से सॉफ्ट हैं। अगर आपको ये मूंग की दाल के पकौड़े पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस।